इसलाम अलेकुम बिसमिल्ला रह्मान रहीम मैं बहुत शुकर गुजार हूँ जमात इसलामी की के उन्होंने मुझे ये एक मोखा दिया और ये इजद बक्षी के आप लोगों से कुछ दिल की बात शेयर कर सको और ये नसराबाजी हमारे बड़े हैं और मैं उनको पूछ रही थी किस तरह से बात करों क्योंके मैं बहुत प्रोफीशन नहीं हूँ उर्दू में तो फिर भी जो क्योंके मैं पेशन्स के साथ इतने साल मैंने उर्दू सीका ही हाइदरबाद से तो जो भी मेरे से जो है अगर कोई अगलतिया हूँ तो माफ करें मेरे डाइलेक्ट में यहने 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 विदाउट वेस्टिंग मच ताइम माई यहने यहने यह विद लाइक तू प्रोफेशन नोबल करके नहीं होता आप अगर देखेंगे इस दुनिया में तो और्किटेक्ट्स भी हैं इंजिनियर्स भी हैं और कई प्रोफेशन हैं जो अल्लापाक ने पैदा किया मगर सिर्फ दो प्रोफेशन हैं जिनको लोग आम तोर से यहने नोबल कहते हैं या तो मेडिसन या टीचिंग दोनों में से यह और एज डॉक्टर मैं यह कहूंगी कि यह इसलिए हमको यह इज़त मिली क्योंकि हमारे जो टीचर्स थे हमारे जो सीनियर्स थे उन्हों ने यहने यह प्रोफेशन को शुरू से ही नोबल बनाया अगर आप नोट करेंगे डिशनरी में कि नोबलिटी का मतलब क्या है नोबल याने वो लोग जिनके अंदर बहुत ही नफीस किरदार होते हैं बहुत ही हाई क्वालिटी के लोग होते हैं जैसे कि आपने भाई में अभी इसुफ साथ ने सुनाया एवसीना के बाले में उनक सब सिर्फ not as a doctor मगर even उनकी खासियत शक्सियत जो एक इंसान के तौर से थे वो जब हम पढ़ने बाइठेंगे तो हमको एक inspiration होता है और हमारे भी जो teachers आज मैं जो है यहने medical profession में मैं पास करी 19 I think 1982 में और आज आप सोच सकते हैं कि कितने साल बह गए हैं और मेरे जो teachers थे उन से भी मैंने उनको देखकर भी कईया इसे quality सी का जो आज पाना बहुत मुश्किल है अब अगर एक doctor की जिंदगी देखे मैं बहुत खुश हों कि यहां पे जवान बच्चे भी हैं और जरूर इन में से कई होंगे जो medicals हैं who are in the early stages of becoming a doctor तो मेरा एक ही चीज और कई आईसे भ देखेंगे वो सिर्फ doctor बनने बाद शुरू नहीं होता है उसके एक four phases होते है first वो stage जब वो इस profession में आना चाहता या चाहती हो याने like high school ये shock high school से शुरू होता है कभी उससे पहले भी शुरू होता है तो जो है याने मगर बच्चे की जहनियत usually turn होती है from high school तो high school से inter उसके बाद entrance exams ये सब तो यो pre-doctor phase है उसके बाद as a medical उसके बाद as a you know once you have become a doctor you have got your degree and third like हमारा phase when we are attaining our retirement we have finished almost 30 years of our practice तो मेरा हर phase में अपना जो make-up है वो make-up इंसान को अपनी nobility और noble character के shaping में जैने mold करना बहुत जरूरी है मैं आपको एक बहुत interesting वाक्या बना बताऊंगी मेरे ही जिंदगी की कि जब हम लोग second third standard में थे एक बार हमारे school में ऐसे ही एक program था कि जो है जब बड़े बनेंगे क्या बनेंगे तो मैं और मेरे थोड़े दोसना ने कहा कि हम doctor बनेंगे किसी ने कहा teacher किसी ने pilot पता नहीं क्या क्या तो जब हमारी दौर आए तो क्यों बनेंगे doctor तो हम बोले के वही हमको तो surf करना है इसलिए हम doctor बनना है we like we want to surf people तो फोड़े दिन पहले मेरी भी पोत्री है जो सिर्फ यही एज की है she's around six years तो एक हमारे flats में get together था जहाँ बच्चे मिलके खेल रहे थे और ऐसे ही कुछ discussions हो रहे थे कि आप क्या तुम क्या बनोगे आप क्या बनोगे ऐसे ही तो किसी बच्चे ने कहा के doctor बनेंगे तो मैं एसे कुछा के तुम क्यों doctor बनना चाहते हो तो उसने कहा because auntie I want to make money I want to become rich तो मैं तो बिलकुल एक दम से यहने मुझे मेरा ही वक्त याद आया के भाई बली याला यह जिंदगी किस तरसे इतना छोटा बिलकुल six year old तो मैंने फिर उसको कहा के देखो बेटा ये बात तो correct है मगर money ऐसे ही नहीं आता you have to work very hard be a good boy तभी अला मिया आपको ये इस चीज से भी bless करता है तो खेर वो तो एक छोटी चीज है बद मेरा यही कहना है कि आप अगर medicine में आना चाहते हैं जो भी आप लोग आपके यहने who are all in the teens जड़ा अपना mind बना लीजे medicine में मत आईए इसलिए कि आप शादी करना चाहते हैं या आपके parents चाह रहे हैं या आपके बाजुगर वाले मेड़की बेटी medicine में आई या बेटा medicine में आई एक social यहने क्या बोलना एक upliftment के लिए बिलकुल नहीं आप medicine में आईए beautiful profession है कि आपको शोख रहना इस profession का इतना आसान नहीं है doctor बना उसके बाद वो दाओर है जब आप medical college में आएंगे जब आप student बनेंगे तो उस वक्त में यह बहुत important age होता क्योंकि यह वो वक्त होता जब आप mold होते हैं आपके qualities of nobility mold होते हैं उसी वक्त से आपको यहने you should have that जैसे कि बुलते हैं strife to learn कोई भी subject हो आप उस subject के depth में जाना shortcuts में मत जाईए यह नहीं के आप anatomy पढ़ेंगे तो कोई shortcut की किताब से आप pharmacology पढ़ेंगे कोई shortcut की किताब से नहीं हर standard किताब के आप perfect है ना और तब ही आप complete होते strife to learn और maximum teacher से सिखिए अपने उस्तादों का बैट के मजाख मत उड़ाइए हर उस्ताद से हम कुछ ना कुछ सीखते आज जब मैं operations करते हूं अल्ला गवा है मालिक ने मुझे बहुत सिखाया मगर मैंने हर teacher से कुछ ना कुछ सीखा इनके जो है क्योंकि हर एक को अल्ला मिया कोई ना कोई तो अपने आंखों को खोलिए सिर जुकाए अपने माबाप मेरे बाप वो है मेरे माने मैं इस फैमिली का हूं मैं वो हूं यह हूं यह सब मत कीज़िए पस सीखने को निकले और सीखिए और attain to achieve the maximum और मैं कभी-कभी एक चीज़ जूनियाज में यह भी देखते हूं कि जो है वैसे कि मैं गाइनकॉलजिस्ट हूं अगर फरस करो लेबर रूम में पोस्टिंग हूं एक पेशिंट आप तो जानते हैं कि बारा घंडे भी लगते डेलिवरी होने के लिए तो कई जूनियाज आजकल दो बजे तक अगर ड्यूटी खतम हो गई तो चले जाते हैं बस वो ओवर में दे देते हैं और चले जाते हैं यह गलत तरीखा है अगर आपको कोई के पेशिंट को फॉलो करना है तो पूरे से फॉलो कीजिए ताके यू बिकम कम्प्लीट यह फ आप लोगों को बोलना चाहते हूं और जो है I want you to value these words. First thing is be organized. ऐसा नहीं के मैं कभी-कभी देखते हूं कि जब मैं शहर में जैसे के corporate hospitals जाईए बड़े-बड़े hospitals जाईए आपको आप note करेंगे और आप लोग भी note करेंगे के एक डॉक्तर का नाम 15 hospitals में है शहर के हर कोने मे क्योंकि शायद उनको वो prestige चाहिए कि हम इसलिए आज की जमाने में यहने आप यह महसूस करेंगे आम तर से society में कि डॉक्टर्स दो खिसम के होते एक वो खिसम जो दवाखाने चलाते और एक वो खिसम जिनको दवाखाने चलाते अफसोस यह है कि आजकल ऐसे ही डॉक्टर्स ज्यादा हैं यह इसलिए है कि आप लोग आपका ही greatness भूल चुके हैं आप चाहते हैं कि हम पूरे बड़े-बड़े banners में associated हो इस तरह से आप justice नहीं कर सकते आप be focused एक जगा ले लीजिए वो जगा develop कीजिए और अपने आपको भी तभी आप पूरा time दे सकते तभी आप patients को analyze कर सकते और एक यह चीज है कि अगर कभी भी जिन्दगी में कोई case को refer करना पड़ा तो उस patient को भी follow कीजिए ऐसा नहीं कि refer करके मुझ फेर लिये चलो वहाँ चले क्या मुझे मतलब ही नहीं है यह चीजे हैं जो younger generations में है timely get over this तो first thing is be organized second is don't forget ethics अपने ethics को मत भूलिये कभी भी जो भी आगे बड़े हमेशा ethics पे बड़े यहने कि अगर आपका कोई colleague बाहर गया और उस वक्त वह आप पे भरोसा करके उसका patient छोड़के गया यह कहीं बार होता है तो जो है आपका ही दोस्त उसके prescription के comment करता यह क्या दवा लिखा यह तो इतना पुराना हो गया यह unethical चीज होती हमें कभी भी जो है अपने ethics as a medical as a person आप भूलना नहीं चाहिए आपके ही colleagues को respect करिए para-medics को respect कीजिए चाहे वो दाया हो चाहे वो ambulance driver हो चाहे आपकी nurse हो कभी कभी आपकी nurse से भी गलतियां हो जाते मगर उसकी भी इज़त को इज़त रखिए और जो है अपना fraternity की हमेशा इज़त करना सीखना आप लो next चीज ये है के हमेशा honest रहिए अपने opinion में ऐसा नहीं के कहीं से cut बिल रहा इसलिए medicines आप टेस्टां लिख दिये मत कीजे be a patient friendly doctor and be honest जो ज़रूरी है विलकुल लिखिए मगर उसके बगार नहीं next एक चीज जो मैं आजकल ये भी बोलना चाहरी हूं is about connectivity तो मने अगर आप note करेंगे हमारा generation हो या हमारे भी इससे पहले हो आप ये note करेंगे के patient और doctor relationship जो है सिर्फ वो hospital के हद तक ही है उसके बाहर नहीं है एक बात कोई एक जमाना था जब patients भी अपने शादियों में हमको बुलाते थे अपने festivals में बुलाते थे मुझे याद है मेरे parents भी doctors है और मुझे आज भी याद है कि जब दभी दिपावली आती है दिवाली आती है हमारे घर में खाना पकता ही नहीं था क्योंकि हमारे पास इतनी मिठाई इतने दावते हैं होते थे कि पूरे हमारे माबाब के parents patients ही तो यह connectivity जो है आजकल खतम हो चुका है अपने patients को भी connect कीजिए happy यह मैं आपको एक interesting वाक्या बताती हम जो मैंने महसूस कई बार असरा में होता था कि मैं असरा में healthy for almost 20 years तो मेरे जो assistance थे वो मेरे prescription से tuned थे कोई भी patient अगर यहने जैसे के कुछ भी जनानी problem से आये तो वो ही treatment लिखते थे इन लोग आदत हो गए थी तो patients जो है फिर भी बैटके मेरे से आके verify करते थे वो ही prescription तो मेरे assistance एक बहुत चिड़ गए थे कि देखो madam हम ही लिखते और बिस यह लोग कोई चीज repeat कर रहे और आप तो वही repeat कर रहे फिर भी यह लोग मानते नहीं हमारे पर भरोसा नहीं करते हैं तो मैं उन लोग को बिठा के वो ही बोली फर्ख इतना ही है कि मैं उनको पूझ के जरा बिठा के हाँ कैसे हैं आपके अ पेशिंस उसमें आपको भी प्यार और दुआ मिलती है और आप भी एंजॉइ करते हैं बिए इन दो हॉस्पितल है जो डॉक्तर जो हॉस्पितल में कई चीज यह ने अब सीनियर आप उनसे पूछ सकते हैं यह माने हमारी जिंदगी और हमारी हर खुशी हमारे हॉस्पितल म हम जितने खुश दवाखानों में रहते हैं शायद घर में नहीं रहते हैं ऐसा यह यह यूशल चीज है तो जड़ा कनेक्टिविटी भी रखिये और नदर तो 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 एंग्स्टर इस मेंटें कंपाशन बी काइंड इतना याद रखो के अगर अगर परवर्दिगार नहीं चाहा आपकी यह उली का इत हिस्सा भी नहीं हिलता वो तो सिर्फ खुदा का हुकम है आप कितने भी बड़े डॉक्टर हों आप बड़े होई नहीं सकते जब तक मालिक आपको जब तक वो पोजीशन पर रखेंगा तभी आप रहेंगे आपका साइनस वाइन सब वेस्ट तो खुदा को हम उसका एहसान की वापस ही हम कभी नहीं कर सकते मगर थोड़ा गोत भी उनका भी सोचना जिनके पास पैसे नहां जो हरीब हो उनके लिए भी आपको करना फर्ज है वारना आप इस दुन्या से निकल गए विदाउत रीपें तो ग जो गरीब हैं और जो यहने जिनके पास उतना जो है यहने अफोर्ड़बिलिटी नहीं होती अक्सेसिबिलिटी नहीं होती यह इंपोर्टन्ट है तो लास्ट यहने मेरा एक चीज़ लास्ट बट नॉट दे लिस्ट यह पताना है कि जिन्दगी में हम सब यह कि जिन्दगी में हम सब्सक्राइब नहीं होती नहीं है आप नमाज की पाबंदी रखिये परान शरीफ बराबर पढ़िये रोजे की पाबंदी रखिये और कभी भी दीन को एक्स्टूज मत बनाईए आप नमाज को यह सब करना है डॉक्टर रहते हुए यह नहीं कि जो है हा मैं आपरेशिं मैं नहीं कर सकती है क्योंकि कई बार मैं तो सुनियू हुए मुझे वही तकलीफ होती कई बार के जो है और कई हमारे हिंडू दोस्त मुझे पूछते थे जब मैं अस्रा में भी थी तुम नहीं आपको फर्स करते हुए आपको ये फर्स भी निबाना है इस दुनिया में और मैं आपको देखे माने ये चीज़ बताऊंगी कि जो है जिंदगी में जो भी अल्ला ही हमको तरखी देता है मेरे साथ यानि एक आइसा वाकिया हुआ था एक 20 साल पहले एक पेशन थी जो जिनको बचे नहीं थे 18-20 साल और वो आय थी अपने पास जो है बड़े उमीद लेकर आय थी उसको कोई गाउं में बोला था और वो सिर्फ आंधरा से थी असे तलगु जानती थी और मुझे तो मैं नहीं आती जो और वो उसको कोई भीजाया था और वो बोली के नहीं नहीं मुझे मैंने कुछ दवा चाहिए तो मैंने उसको सिर्फ एक B-complex की टॉनिक लिखी बस और वो नेक्स्ट मन्त आई प्रेग्नेंसी से और जब वो यहने बाद में उसको जो है-खैर बेटा हु और रिसेंटली उसके बेटे की शादी हुई तो मुझे रुखा देने आई थी के मैडम देखो आतके उससे बच्चा हुआ तो मैं बोली देखो मा एक सच मैं बोलती हूं मैंने कोई दवा नहीं लिखी तुमारे बेदे के लिए वो तो मॉला ही दिया तुमें बेटा और उ करुछ सामने करने के सच साथ ड़ी कोई नहीं नहीं देखोर नहीं कर दो काडम है तो मतली है यि यूसफप बर नहीं हम देखो काona Patra,व अपने कहा आने वाला कल आप ही नौजवानों के हाथ में है और इस यहने मेडिकल फैकल्टी एक बहुत बड़ा चंक है जिसको आप ही को समालना है ख़दा आपी सलहम देंगा अल्ला हम सब को बर्कत अता करें